हेलो दोस्तों सागत है आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल स्रिया के किचन में चलिए आज नए तरीके से अंडे को उबालते हैं पत्ते में पहले मैंने कढ़ई में यह तार को ऐसे ही बान लिया है अंदर मैंने ऐसे ही एक स्टैन को रखा है और इसके उपर यह पत्तिली सी लोहे का तार होती है इसे बान लिया है और इसमें पानी डाला है अब यह पर्टे को ऐसे मैंने सिला है देखिए ऐसे अब एक छोटी सी पतली सी लकडी के जरिया आप ऐसे पत्ते को फिल लेजिए देखिए ऐसे होना चाहिए पहले पानी को उबलने देते हैं अब यह सब इस अंडे में लगेगा यह कोथी ही प्यास हल्डी नमर यह दिर्यानी मसाला यह धन्या का पत्ता अब इसमें मीच नहीं है तो यह मेरा छोटा सा पेड़ है जिस्से में दो तीन तोड़ लाते हैं अबढ़ रक्यों इकर शेनी तो कि अब तो दुकु कृड़ी लांकी अब। 수ावन थोटे रप्सenda मिलाले तेह, कि दुनिया कपकादी जन्या का पत्ता भी डाल जिया है अब यह मसाला आपको और कोई मसाला चाहिए तो इसमें डाल सकते हैं इस अच्छी तरह से निला लेना है ऐसे ही आप एक बार बना कर खाये दिखे इसकी टेस्ट अच्छी ही होगी इस पत्ते को डालते हैं ऐसे होगी आपको अच्छी एल झाल आसे ही धाग देते हैं अबसे नगा देते हैं करते हैं कैसा हुआ है तरह दखते हैं कैसा हुआ है झाल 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 ऐसे ही खा सकते हैं देखिए कैसा है उपर भी अच्छी तरह सिपक इसे भी निकाल देते हैं पहले बाद थोड़ा सा गरम था तो जल्दी नहीं हुआ अब देखिए इसे बहुत ही अच्छा हुआ है देखिए देखिए अच्छा हुआ है बहुत ही अच्छी सुगंद आ रही है खाने में भी अच्छा लगेगा देखिए आज साम के समय बनाया थो अभी थोड़ा सा अंधिरासा हो रहा है इसलिए थोड़ा सा कम लाइट आ रहा है ऐसे ही आप बनाए और मेरे चैनल को देखने के लिए आपको धन्यबाद देखिए इसके उपर आप थोड़ा सा चीली सस डालते हैं ताकि इसकी टेस्ट और ज्यादा बढ़िये कितना ही खुब सुरात लग रहा है इस हरा रंग जो दिख रहा है यह पत्ते का कलर है आप मेरे चैनल को देखते हैं इसलिए आपको मैं धन्यबाद देती हूं ऐसे ही आप देखिए लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लेजिए ताकि मैं जब अगले वीडियो डालूं तब आप तक पहुंचे तब तक के लिए मैं रहती हूं धन्यबाद